टोक्यो उलम्पिक में अब दूसरा सबता शुरू हो चुका है, नौवे दिन डिसकस थ्रो में देश की उमीदे जागी हैं, महिलाओं की इस परधा में कमल प्रीत कौर ने 64 मीटर के स्कोर के साथ फाइनल में प्रवेश कर लिया है, वह ग्रूप B में दूसरे इस्थान पर र जबकि मुक्यबाजी में देश की सबसे बड़ी उम्मीद अमित पंगाल भी हार कर बाहर हो गए हैं, दुनिया के नंबर एक खिलाडी को कोलंबिया मुक्यबाजी से शिकस्त झेलनी पड़ी, अब बैडमिंटन में महिला एकल के सेमी फाइनल में पीवी सिंदू से उमीदे हैं, जबकि मुक्यबाजी के क्वाइडर फाइनल में पूजा रानी दावेदारी पेश करेंगी, बता दे कि हौकी में भी महिला टीम के लिए गुरूप का आखरी मुकाबला एहम होगा, आपको बता दे कि महिलाओं की डिशकस थ्रो इस परदा में कमल प्रीत कौर ने स्कोर करने वाली भारत की खिलारी बन गई है, स्पेसल डेस्क नवदीप टुडे, दिल्ली